गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो बेटा सभी? बेटा आज अपना जो टॉपिक है वो है जीवन चक्र की अवस्थाएं। देख बेटा, इससे पहले जो हमने टॉपिक स्टार्ट किया था वो टॉपिक था अपना लैंगिक जनन। तो लैंगिक जनन की परिभाषा हमने पढ़ी थी और लैंगिक जनन की विशेषताएं पढ़ी थी। और उसके बाद अपना टॉपिक आता है लैंगिक जनन के बाद जीवन चक्र की अवस्थाएं, कि लैंगिक जनन करने वाले जो प्राणी हैं उनके जीवन चक्र में कौन-कौन सी अवस्थाएं होती हैं। तो लैंगिक जनन करने वाले जो प्राणी हैं उनके जीवन चक्र में तीन अवस्थाएं होती हैं। कितनी अवस्थाएं बेटा? तीन। लैंगिक जनन करने वाले जो प्राणी होते हैं उनके जीवन चक्र में तीन अवस्थाएं होती हैं। अब वो तीन अवस्थाएं कौन सी हैं, जिसमें हम पहली अवस्था लेते हैं किशोर अवस्था। पहली अवस्था जो है वो है किशोर अवस्था, किशोर अवस्था, ठीक है बेटा, या इसे बोला जाता है कायिक अवस्था, किशोर अवस्था या कायिक अवस्था। लैंगिक जनन करने वाले जो प्राणी हैं उनके जीवन चक्र में तीन अवस्थाएं होती हैं। एक तो किशोर अवस्था है, या इसको क्या बोल सकते हैं बेटा आप, कायिक अवस्था कह सकते हैं, किशोर अवस्था या कायिक अवस्था। अब देखिए बेटा ये क्या है, किशोर अवस्था क्या है। देखिए बेटा, जंतुओं के जन्म से लेकर, जंतु जो हैं उनके जन्म से लेकर, या मैं ये कहूं कि पादप जो है उनके अंकुरण से लेकर, भाई जंतुओं का तो क्या होता है, जन्म होता है, और जो पादप हैं उनका क्या होता है, अंकुरण होता है। तो जंतुओं के जन्म से लेकर और पादपों के अंकुरण से लेकर परिपक्व काल तक, परिपक्व काल तक की जो अवस्था है, या जन्म से लेकर परिपक्व काल की जो अवस्था है वो क्या कहलाएगी बेटा, किशोर अवस्था। भाई जंतुओं में जन्म से लेकर, या मैं ये कहूं कि पादपों में अंकुरण से लेकर उसके परिपक्व काल की जो अवस्थाएं हैं वो अवस्था क्या कहलाती है, किशोर अवस्था कहलाती है। इस अवस्था में क्या होता है, इस अवस्था में क्या होता है कि पादप जो है या जंतु जो है उसके शरीर में वृद्धि होती है। उनके शरीर में क्या होती है, वृद्धि होती है, ठीक है। साथ में जो लैंगिक अंग है, उनका निर्माण होता है। लैंगिक अंगों का निर्माण होगा और शरीर में क्या होगी? वृद्धि होगी। ठीक है, ये कार्य कौन सी अवस्था में होंगे? किशोर अवस्था में। भाई आपसे पूछा जाए कि भाई किशोर अवस्था में क्या परिवर्तन होते हैं, तो किशोर अवस्था में एक तो शरीर में वृद्धि होती है, दूसरा शरीर में जो लैंगिक अंग हैं उनका निर्माण होता है। और किशोर अवस्था कहां से कहां तक होती है बेटा? जंतुओं के जन्म से और पादपों के अंकुरण से लेकर परिपक्व काल तक की जो अवस्था होती है वो उसकी किशोर अवस्था कहलाएगी, जिसमें शरीर में वृद्धि होगी और लैंगिक अंगों का निर्माण होगा। ठीक है बेटा, अब दूसरी अवस्था लेते हैं हम, वो है प्रजनन अवस्था। प्रजनन अवस्था, प्रजनन अवस्था। अब देखो बेटा, नाम से ही पता लग रहा है कि इस अवस्था में जो जीव होता है वो प्रजनन करने योग्य हो जाता है। जीव जो है वो प्रजनन या जनन करने योग्य हो जाता है, या मैं ये कहूं कि जो जीव है वो जनन क्षमता ग्रहण कर लेता है। जीव जो है इस अवस्था में जनन क्षमता जो है उसको ग्रहण करने, ग्रहण कर लेता है या वो जनन करने योग्य हो जाता है, तो वो अवस्था उसकी क्या कहलाएगी? प्रजनन अवस्था कहलाएगी। किशोर अवस्था में शारीरिक वृद्धि होगी, लैंगिक अंग निर्मित होंगे, जबकि प्रजनन अवस्था में जो जीव है वो जनन करने योग्य हो जाता है। ठीक है, जैसे एक उदाहरण की बात करें कि अगर पादप है तो पादप में जब प्रजनन अवस्था आती है तो उसमें पुष्पों का निर्माण शुरू हो जाता है। पादपों में पुष्पों का निर्माण शुरू हो जाता है, यानी पुष्प आने लग जाते हैं। ये पादपों की प्रजनन अवस्था, अगर पादप में पुष्प आने लग जाते हैं तो मतलब पादप कौन सी अवस्था में आ चुका है? प्रजनन अवस्था में आ चुका है। ठीक है बेटा, प्रजनन अवस्था के आधार पर पादप जो होते हैं, प्रजनन अवस्था के आधार पर पादप जो हैं ये दो प्रकार के होते हैं। प्रजनन अवस्था के आधार पर पादप जो होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं। किसके आधार पर बेटा? प्रजनन अवस्था के आधार पर। और दो प्रकार के कौन से हैं? जिसमें हम पहला प्रकार लेते हैं मोनोकार्पिक पादप।
मोनोकार्पिक, मोनोकार्पिक पादप। बेटा बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, दोनों जो प्रकार हैं ये पूछे भी जाते हैं कि प्रजनन अवस्था के आधार पर पादप जो हैं ये दो प्रकार के हैं, जिसमें हमने पहला प्रकार लिया है मोनोकार्पिक पादप। और मोनोकार्पिक पादप देखिए बेटा क्या होते हैं, मोनोकार्पिक वे पादप होते हैं जो अपने जीवन काल में, यानी वे पादप जो अपने जीवन काल में एक बार ही पुष्प धारण करते हैं, एक बार ही पुष्प धारण करते हैं। भाई मोनोकार्पिक यानी वे पादप जो अपने जीवन काल में सिर्फ एक बार ही पुष्प धारण करते हैं, ठीक है, वो क्या कहलाते हैं, मोनोकार्पिक पादप कहलाते हैं। बेटा एक बार सोचो कि ऐसे कौन से पादप हैं, और आप अच्छे से जानते हैं कि वे पादप कौन से हैं जो अपने जीवन काल में एक बार ही पुष्प धारण करेंगे, उसके बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। और इसका जो सबसे उदाहरण है, सबसे बड़ा उदाहरण है, वो है एक वर्षीय पादप। एक वर्षीय पादप, एक वर्षीय पादप का मतलब क्या हो गया कि भाई वे पादप जो अपना जीवन काल एक वर्ष में ही पूर्ण कर लेते हैं, एक वर्षीय पादप कहलाएँगे। अब देखो एक वर्षीय पादप कौन से हैं, सरसों है, जो आप फसल बोते हैं वो एक वर्षीय होते हैं। सरसों है, चना है, मटर है, बाजरा है, गेहूँ है, ये सभी क्या है, एक वर्षीय पादप हैं। और इनमें भी आपने देखा होगा, जैसे सरसों है, आप अच्छी तरह जानते हैं, वो एक बार ही पुष्प धारण करती है, उसके बाद फल बनते हैं, बीज बनते हैं और पादप की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तो एक अपने जीवन काल में जब पादप एक बार ही पुष्प धारण करता है तो वो क्या कहलाएगा बेटा, मोनोकार्पिक पादप कहलाता है, जो अपने जीवन काल में सिर्फ एक बार ही पुष्प धारण करता है वो कहलाएगा मोनोकार्पिक। और इसमें कौन से आएँगे बेटा, एक वर्षीय पादप आते हैं, ठीक बेटा। लेकिन एक चीज ध्यान देना बेटा, यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट भी है, लेकिन कुछ बहुवर्षीय पादप ऐसे हैं, कुछ बहुवर्षीय पादप ऐसे हैं जो मोनोकार्पिक भी होते हैं। बहुवर्षीय का मतलब अनेक वर्षों तक जीवित रहते हैं, लेकिन एक बार ही पुष्प धारण करेंगे। भाई मोनोकार्पिक का मतलब एक बार ही पुष्प धारण करना है, ठीक है। तो कुछ बहुवर्षीय, भाई एक वर्षीय तो मोनोकार्पिक है ही, कुछ बहुवर्षीय पादप भी हैं जो अपने जीवन काल में एक बार ही पुष्प धारण करते हैं। अब बहुवर्षीय कौन से हैं, जिसमें पहला उदाहरण लेते हैं बांस। बांस जो है उसकी एक प्रजाति है मेलाकोना, मेलाकोना बाम्बूसाइडी, बाम्बूसाइडी, मेलाकोना बाम्बूसाइडी, ये बांस की एक प्रजाति है मेलाकोना बाम्बूसाइडी। ये एक बांस की प्रजाति है जो 50 से 100 वर्ष तक कायिक अवस्था में रहती है। 50 से 100 वर्ष तक कौन सी अवस्था में रहती बेटा? कायिक अवस्था में रहती है। ये वाली जो आपने कायिक अवस्था पढ़ी थी, तो मेलाकोना बाम्बूसाइडी 50 से 100 वर्षों तक कायिक अवस्था में रहती है, यानी 50 से 100 वर्ष तक जीवित रहती है, यानी बहुवर्षीय है, ठीक है। और उसके पश्चात ये प्रजाति एक बार ही पुष्प धारण करेगी, यानी 50 से 100 वर्षों में उसमें एक बार ही पुष्प आता है। उसके बाद इसमें फल बनते हैं, बीज बनते हैं और पादप की मृत्यु हो जाती है। तो क्वेश्चन ये आता है कि ऐसा कौन सा बहुवर्षीय पादप है जो मोनोकार्पिक है? भाई एक वर्षीय तो होते ही हैं, बहुवर्षीय कौन सा है? बांस की प्रजाति मेलाकोना बाम्बूसाइडी जो 50 से 100 वर्षों तक कायिक अवस्था में रहती है। उसके बाद ये पुष्प धारण करेगी, फल बनेंगे, बीज बनते हैं और पादप की मृत्यु हो जाती है। तो ये एक बहुवर्षीय पादप लिया था हमने मेलाकोना बाम्बूसाइडी। दूसरा एक बहुवर्षीय पादप और है। दूसरा बहुवर्षीय पादप कौन सा है? नीला कुरेंजी, नीला कुरेंजी, नीला कुरेंजी। और इसका वैज्ञानिक जो नाम है वो है बेटा स्ट्रोबिलेंथस, स्ट्रोबिलेंथस कुंथियाना, कुंथियाना, स्ट्रोबिलेंथस कुंथियाना, ये पादप है नीला कुरेंजी। वैज्ञानिक नाम क्या है इसका बेटा? स्ट्रोबिलेंथस कुंथियाना।
बारह वर्षों में, बारह जो वर्ष हैं, इन बारह वर्षों में ये पुष्प धारण करती है। बारह वर्षों में, यानी बहुवर्षीय है, और बारह वर्षों में पुष्प धारण करेगी, उसके बाद फल बनेंगे इसमें, बीज बनेंगे, और उसके बाद पादप की क्या हो जाती है, मृत्यु। देखिए बारह वर्ष तक जीवित है यानी बहुवर्षीय है, लेकिन एक बार ही पुष्प धारण करनी है, यानी ये क्या है, मोनोकार्पिक है। ठीक बेटा, तो ये दो चीज आपको याद रखनी है बहुवर्षीय पादप, एक तो मेलाकोना बाम्बूसाइडी और दूसरा नीला कुरेंजी। ये ऐसे बहुवर्षीय पादप हैं जो मोनोकार्पिक होते हैं। ठीक बेटा, और नीला कुरेंजी जो है ये केरल में, केरल में तमिलनाडु, तो केरल में तमिलनाडु में जो है और कर्नाटक, कर्नाटक जो है इसकी पहाड़ी क्षेत्रों पर उगती है ये नीला कुरेंजी। कहाँ होती है? केरल में, तमिलनाडु में और कर्नाटक जो है उसमें ये पहाड़ियों पर उगती है। और इसने 2006, 2006 में पुष्प धारण किए थे, यानी ये अगली बार कब पुष्प धारण करेगी? 2018 में। और 2018 के बाद ये कब पुष्प धारण करेगी? 2030 में पुष्प धारण करती है, यानी 12 वर्ष में ये पुष्प धारण करती है। ठीक है, और जब ये पुष्प धारण करती है तो वहाँ की जो पहाड़ी है वो इतने पुष्प आते हैं कि पूरी पहाड़ी नीली दिखाई देती है, जिसके कारण वहाँ पर पर्यटकों की संख्या में वृद्धि होती है। कब? जब नीला कुरेंजी पुष्प धारण करती है उस समय पूरी पहाड़ी नीली हो जाती है और इसे देखने के लिए पर्यटक जो हैं वहां पर आते हैं। ठीक बेटा, तो ये हमने प्रजनन अवस्था के आधार पर जो है पादप के दो प्रकार बताए थे। पहला प्रकार हमने क्या ले लिया? मोनोकार्पिक। मोनोकार्पिक में आपने एक वर्षीय पादप जो होते ही हैं मोनोकार्पिक, उसके अलावा कुछ बहुवर्षीय पादप पढ़े आपने, एक तो मेलाकोना बाम्बूसाइडी और नीला कुरेंजी। ठीक बेटा, ये मोनोकार्पिक पादप हो गए। अब हम दूसरी अवस्था लेते हैं, मोनोकार्पिक हो गया। दूसरा प्रकार है वो है पॉलीकार्पिक। पॉलीकार्पिक, पॉलीकार्पिक पादप।
पॉलीकार्पिक पादप, मोनोकार्पिक पादप हो गया, अब क्या है बेटा? पॉलीकार्पिक पादप। अब देखिए बेटा, मोनोकार्पिक जो पादप थे वो जीवन काल में एक बार ही पुष्प धारण करते थे। जीवन काल में क्या कर रहे थे बेटा? एक बार ही पुष्प धारण करते थे। जबकि पॉलीकार्पिक वे पादप होते हैं, वे पादप हैं जो प्रत्येक वर्ष, प्रत्येक वर्ष एक निश्चित समय में, एक निश्चित समय में या बोल सकते हो एक निश्चित ऋतु में पुष्प धारण करते हैं प्रत्येक वर्ष। पॉलीकार्पिक वे पादप हैं जो प्रत्येक वर्ष एक निर्धारित समय में या ऋतु में पुष्प धारण करते हैं। यानी कहने का मतलब अपने जीवन काल में अनेकों बार पुष्प धारण करते हैं। वो क्या कहलाएंगे बेटा? पॉलीकार्पिक। अब पॉलीकार्पिक पादप बताओ भाई ऐसे कौन से हैं भाई जो हर वर्ष पुष्प धारण करते हैं, एक निश्चित ऋतु में होता है। भाई जैसे आप आम है, आम का जो पादप है अनेक वर्षों तक जीवित होता है और एक निश्चित ऋतु में वो पुष्प धारण करता है। ठीक है, आम है, सेब है, ठीक है बेटा, अंगूर है, पपीता है, यानी ये जो बहुवर्षीय पादप हैं ये क्या होते हैं? पॉलीकार्पिक होते हैं, जो एक निश्चित ऋतु में जो है एक निश्चित ऋतु में पुष्प धारण करते हैं। भाई जैसे आम है वो एक निश्चित ऋतु में मिलता है आपको, जैसे गर्मी ऋतु में आता है, यानी कहने का मतलब ये गर्मी में पुष्प धारण करेगा फिर फल बनाएगा, फिर अगली गर्मी ऋतु आएगी फिर उसमें वो क्या करेगा? पुष्प धारण करेगा। तो आम है, सेब है, अंगूर है, पपीता है। तो बहुवर्षीय पादप जो होते हैं वो क्या होते हैं? पॉलीकार्पिक होते हैं। कौन से बेटा? बहुवर्षीय। अब देखिए बहुवर्षीय यहाँ पर पोलो, पोली, पॉलीकार्पिक तो है ही, यहाँ पर ये दो हैं, ये मोनोकार्पिक भी हैं। अधिकांश बहुवर्षीय पादप क्या होते हैं? पॉलीकार्पिक हैं। लेकिन मेलाकोना और नीला कुरेंजी ये बहुवर्षीय भी होते हुए क्या हैं? मोनोकार्पिक होते हैं। ठीक बेटा, अब पॉलीकार्पिक जो पादप हैं, ठीक है बेटा, अब पॉलीकार्पिक पादप जो हैं इनको प्रजनन अवस्था के आधार पर, कौन सी अवस्था बेटा? प्रजनन अवस्था। प्रजनन अवस्था ही चल रही थी अपनी, और प्र-, प्रजनन अवस्था में मोनोकार्पिक और दूसरा पॉलीकार्पिक। तो प्रजनन अवस्था जो है उसके आधार पर, कौन सी अवस्था बेटा? प्रजनन अवस्था के आधार पर जंतु जो हैं, प्रजनन अवस्था के आधार पर जंतु जो हैं ये दो प्रकार के होते हैं। प्रजनन अवस्था के आधार पर जंतु कितने प्रकार के हैं बेटा? दो प्रकार के हैं। कौन सी अवस्था के आधार पर? प्रजनन अवस्था में। ठीक है बेटा, तो प्रजनन अवस्था के आधार पर दो प्रकार के जंतु कौन से हैं वो देखना है हमें। दो प्रकार के जंतु किसके आधार पर बेटा? प्रजनन अवस्था के आधार पर। ठीक है बेटा, अब प्रजनन अवस्था के आधार पर दो प्रकार के जंतु कौन से हैं, जिसमें पहला आता है मौसमी प्रजनक। पहला जो है वो है मौसमी प्रजनक। मौसमी प्रजनक, देख बेटा नाम से ही पता लग रहा है, मौसमी प्रजनक यानी वे जंतु जो एक निश्चित मौसम में ही प्रजनन करते हैं। एक निश्चित मौसम जो आता है उस मौसम में ही प्रजनन करते हैं, वो क्या कहलाएंगे बेटा? मौसमी प्रजनक कहलाते हैं। भाई हमने प्रजनन अवस्था के आधार पर दो प्रकार के जंतु पढ़े हैं, जिसमें पहला है मौसमी प्रजनक। मौसमी प्रजनक किसे कहोगे? वे जंतु जो एक निश्चित मौसम में ही प्रजनन करते हैं, निश्चित मौसम में ही प्रजनन करेंगे वो कहलाएंगे मौसमी प्रजनक कहलाते हैं। ठीक है बेटा, अब मौसमी प्रजनक कौन से जंतु हैं भाई? एक तो आती है घरेलू मक्खी। घरेलू मक्खी जो है, आपने देखा होगा कि गर्मियों के दिनों में मक्खियों की संख्या बढ़ जाती है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो मक्खी है वो गर्मियों के दिनों में प्रजनन करती है। ठीक है, उसके अलावा अधिकांश पक्षी, अधिकांश पक्षी जो हैं ये भी एक निश्चित मौसम में ही प्रजनन करते हैं। भाई घरेलू मक्खी है, मच्छर है, भाई मच्छर भी एक निश्चित ऋतु में ही इनकी संख्या बढ़ती है। अब संख्या बढ़ने का मतलब क्या हुआ कि वो प्रजनन कर रहा है। और अधिकांश पक्षी जो हैं ये भी एक निश्चित मौसम में ही प्रजनन करते हैं। तो मौसमी जो प्रजनक है, ऐसे जंतु जो एक निश्चित मौसम में ही प्रजनन करते हैं, घरेलू मक्खी, अधिकांश पक्षी। ठीक बेटा, दूसरा जो प्रकार है जंतु का वो होता है सतत प्रजनक, सतत प्रजनक। देखिए बेटा, सतत प्रजनक क्या होते हैं? वे जंतु होते हैं जो पूरे वर्ष, पूरे वर्ष प्रजनन की क्रिया करते हैं, पूरे वर्ष प्रजनन की क्रिया करते हैं, वो क्या कहलाएंगे? सतत प्रजनक। भाई एक निश्चित मौसम में करेंगे तो मौसमी प्रजनक, और पूरे वर्ष अगर प्रजनन करता है कोई जीव तो वो क्या कहलाएगा? सतत प्रजनक कहलाता है। अब पूरे वर्ष प्रजनन करने वाले भाई जीव कौन से हैं, जंतु कौन से हैं? जैसे मनुष्य है, मनुष्य जो है ये पूरे वर्ष प्रजनन करता है। उसके अलावा दुधारू, दुधारू पशु जो है ये भी पूरे वर्ष प्रजनन करते हैं। मधुमक्खी, मधुमक्खी जो है ये भी पूरे वर्ष प्रजनन करती है। मुर्गी है ये भी पूरे वर्ष जो है प्रजनन करती हैं। तो पूरे वर्ष प्रजनन करने वाले जो जंतु हैं वो सतत प्रजनक कहलाते हैं, जिसमें मनुष्य आता है, दुधारू पशु आते हैं, मक्खियां, मधुमक्खियां आती हैं, मुर्गियां आती हैं। ठीक है बेटा। उसके बाद देखिए बेटा, वे जंतु जो सतत प्रजनक होते हैं, कैसे बेटा? सतत प्रजनक। और सतत प्रजनक या सतत प्रजनन करने वाले जो जंतु हैं उनकी जो मादा होती है, भाई लैंगिक जनन में नर व मादा होते हैं, तो सतत प्रजनक जंतुओं की जो मादाएं हैं उन मादाओं में दो प्रकार का, दो प्रकार का जनन चक्र पाया जाता है। दो प्रकार का जनन चक्र पाया जाता है। किनमें? सतत प्रजनक जंतु जो हैं उनकी मादाएं जो हैं उनमें दो प्रकार का जनन चक्र पाया जाता है। और बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सतत प्रजनक जंतु जो हैं उनकी मादाओं में दो प्रकार का जनन चक्र पाया जाता है। दो प्रकार का जनन चक्र कौन सा है? एक तो होता है मासिक चक्र, एक कौन सा बेटा? मासिक चक्र, एक मासिक चक्र हो गया। दूसरा है मद चक्र, मासिक चक्र और मद चक्र, ये दो प्रकार का जनन चक्र है। किनमें? सतत प्रजनक जंतुओं की मादाओं में दो प्रकार का जनन चक्र पाया जाता है, मासिक चक्र और मद चक्र। क्वेश्चन यही आता है कि मासिक चक्र और मद चक्र में अंतर क्या है। ठीक है, तो हम दोनों में अंतर करेंगे, मासिक चक्र में और मद चक्र में। देखिए बेटा, मासिक चक्र जो है ये प्राइमेट्स, प्राइमेट्स गण की मादाओं में पाया जाता है। पढ़ा था आपने बेटा इलेवेंथ में प्राइमेट्स गण। तो प्राइमेट्स गण की जो मादाएँ हैं उनमें मासिक चक्र मिलेगा। अब प्राइमेट्स गण में कौन कौन आता है बेटा? एक तो मानव आता है, मानव है, बंदर है, गोरिल्ला है, गोरिल्ला है, चिंपांजी है, चिंपांजी है। तो प्राइमेट्स गण की जो मादाएँ हैं उनमें तो क्या मिलेगा? मासिक चक्र। प्राइमेट्स गण में कौन आएगा? मानव, बंदर, गोरिल्ला, चिंपांजी। और मद चक्र जो होता है, ये मद चक्र नॉन प्राइमेट्स, नॉन प्राइमेट्स गण की जो मादाएँ हैं उनमें पाया जाता है। नॉन प्राइमेट्स गण की जो मादाएँ हैं उनमें मिलेगा मद चक्र। जैसे गाय है, गाय है, भैंस है, भेड़ है, बकरी है। गाय, भैंस, भेड़, बकरी जो है, कुत्ता है, बिल्ली है, ये नॉन प्राइमेट्स में आते हैं। मासिक चक्र किन में मिलेगा बेटा? प्राइमेट्स गण की मादाओं में। और मद चक्र किस में मिलेगा? नॉन प्राइमेट्स गण की मादाओं में मिलता है। ठीक है बेटा, ये अंतर हो गया पहला। दूसरा अंतर लेते हैं कि मासिक चक्र के दौरान, जो मासिक चक्र है इसके दौरान मादा जो है उसकी योनि से, मादा की योनि से रक्त का स्राव होता है।
मादा की योनि से रक्त का स्राव होता है मासिक चक्र के दौरान। जब मासिक चक्र आता है तो मादा की योनि से रक्त का स्राव होता है, जबकि मद चक्र जो है उस दौरान मादा की योनि से रक्त का स्राव नहीं होता है। रक्त जो है उसका स्राव नहीं होता है। भाई मासिक चक्र में रक्त का स्राव होगा और मद चक्र में रक्त का स्राव नहीं होता है। ठीक है बेटा। तीसरा है, मासिक चक्र के दौरान मादा जो है उसको लैंगिक उत्तेजना, लैंगिक उत्तेजना उत्पन्न नहीं होती है। मासिक चक्र के दौरान जो मादा है उसको लैंगिक उत्तेजना उत्पन्न नहीं होती है। ठीक है, जबकि मद चक्र के दौरान मादा जो है उसको लैंगिक उत्तेजना उत्पन्न होती है। मद चक्र जो है उसमें मादा को लैंगिक उत्तेजना उत्पन्न होगी, जबकि जो मासिक चक्र है उसमें मादा को लैंगिक उत्तेजना उत्पन्न नहीं होती है। ठीक बेटा, ये क्या हो गया तीसरा अंतर। चौथा अंतर लेते हैं यहां पर। चौथा अंतर क्या है, मासिक चक्र की जो मादाएं हैं, यानी जिनमें मासिक चक्र पाया जाता है, मासिक चक्र की मादाएं जो हैं ये वर्ष भर, वर्ष भर नर को सहवास, सहवास की अनुमति प्रदान करती हैं। नर को सहवास की अनुमति पूरे वर्ष प्रदान करती हैं। मासिक चक्र की जो मादाएं हैं, यानी वे मादाएं जिनमें मासिक चक्र आता है, वो अपने नर को पूरे वर्ष सहवास की अनुमति प्रदान करती हैं। सहवास का मतलब होता है शारीरिक जो संबंध है वो बनाने की अनुमति प्रदान करती हैं। जबकि जो मास मद चक्र है उसकी मादाएं केवल, केवल मद चक्र के दौरान ही नर को सहवास की अनुमति प्रदान करती हैं।
भाई ये मादाएं अपने नर को पूरे वर्ष सहवास की अनुमति प्रदान करती हैं, जबकि मद चक्र की जो मादाएं हैं वो अपने नर को केवल मद चक्र के दौरान ही सहवास की अनुमति प्रदान करती हैं। केवल मद चक्र के दौरान ही करेंगी, बाकी पूरे वर्ष वो नर को सहवास की अनुमति प्रदान नहीं करती हैं। तो बेटा ये चार अंतर हैं मासिक चक्र में और मद चक्र में। ये प्राइमेट्स गण में मिलता है, ये नॉन प्राइमेट्स गण में मिलता है। मादा की योनि से रक्त का स्राव होता है, मादा की योनि से रक्त का स्राव नहीं होता है। मादा को मासिक चक्र को मासिक चक्र के दौरान लैंगिक उत्तेजना उत्पन्न नहीं होती है। इसमें मद चक्र के दौरान मादा को लैंगिक उत्तेजना उत्पन्न होती है। नंबर चार, मादाएं जो हैं ये वर्ष भर नर को सहवास की अनुमति प्रदान करती हैं, जबकि मद चक्र की मादाएं मद चक्र के दौरान ही नर को सहवास की अनुमति प्रदान करती हैं। ठीक बेटा, अब ये दो अवस्थाएं हमने कंप्लीट कर ली। एक तो सबसे पहले लैंगिक जनन की जो अवस्थाएं हमने स्टार्ट की थी, जिसमें कायिक अवस्था पढ़ी आपने, फिर प्रजनन अवस्था पढ़ी। तो ये प्रजनन अवस्था हो गई थी। भाई प्रजनन अवस्था जो है उसके आधार पर पादप दो प्रकार के बताए थे आपको, एक तो मोनोकार्पिक, एक पॉलीकार्पिक। उसके बाद बताया था कि प्रजनन अवस्था के आधार पर भी जंतु दो प्रकार के हैं, मौसमी प्रजनक और सतत प्रजनक। सतत प्रजनक जो प्राणी हैं उनकी मादाओं में दो प्रकार का जनन चक्र उपस्थित है। ठीक है, तो दो अवस्थाएं हो गई जीवन चक्र की, एक तो कायिक अवस्था और एक प्रजनन अवस्था। अब हम यहां पर तीसरी जो अवस्था है लैंगिक जनन की वो लेते हैं, वो आती है जीर्ण अवस्था। जीर्ण अवस्था या इसको आप कह सकते हो वृद्धा अवस्था, बुढ़ापा। भाई पहली कायिक अवस्था, दूसरी प्रजनन अवस्था और तीसरी अवस्था है जीर्ण अवस्था। देखिए बेटा जीर्ण अवस्था क्या है, ये किसी भी जीव जो है उसके जीवन चक्र की अंतिम अवस्था है। किसी भी जीव जो है उसके जीवन चक्र की कौन सी है, अंतिम अवस्था होती है। ये अंतिम अवस्था होती है जिसमें जीव के सभी अंग हैं, उत्तक है, उनकी कार्य क्षमता में कमी होने लगती है। जो अंग है, उत्तक है, उनकी कार्य क्षमता में क्या होने लग जाती है बेटा? कमी होने लग जाती है। जैसे वृक्क है, हृदय है, नेत्र है, मस्तिष्क है, जनन अंग है, उनकी कार्य क्षमता में क्या आ जाती है? कमी आ जाती है। और साथ में उसका प्रतिरक्षी प्रतिरक्षी तंत्र जो है ये कमजोर हो जाता है। जीव का प्रतिरक्षी तंत्र क्या हो जाता है? कमजोर हो जाता है, जिसके कारण शरीर में विभिन्न प्रकार के रोग उत्पन्न हो जाते हैं और अंततः जीव जो है उसकी क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है, जीर्ण अवस्था होती है। ठीक है, तो ये है जीर्ण अवस्था, जीवन चक्र की अंतिम अवस्था, जिसमें जो जीव है उसके अंग हैं, ऊतक हैं, उनकी कार्य क्षमता में कमी होने लगती है, प्रतिरक्षी तंत्र कमजोर हो जाता है, जिससे अनेक रोग उत्पन्न हो जाते हैं और अंततः जीव की मृत्यु हो जाती है। ये है जीर्ण अवस्थाएं। ठीक बेटा, और ये जो तीनों अवस्थाएं जो आपने पढ़ी हैं, ये तीनों अवस्थाएं जो हैं ये एक तो हार्मोन पर निर्भर करती हैं। किन पर निर्भर करती हैं बेटा? हार्मोन पर। और दूसरा पर्यावरणीय जो कारक हैं उन पर निर्भर करती हैं। ये तीनों जो अवस्थाएं आपने पढ़ी, कायिक अवस्था, प्रजनन अवस्था और जीर्ण अवस्था, ये किसके द्वारा नियंत्रित होती हैं या किससे प्रभावित होती हैं? हार्मोन्स के द्वारा और पर्यावरणीय जो कारक है उनके द्वारा नियंत्रित होती हैं। ठीक बेटा, तो आज जो है हमने लैंगिक जनन की अवस्थाएं पढ़ी थी जीवन चक्र की, तीन अवस्थाएं, कायिक अवस्था, प्रजनन अवस्था और जीर्ण अवस्था। ठीक है बेटा, तो आज के लिए इतना ही। Thank you.